उस यार एडी को केजरिवाल ने दिखाया ठेंगा क्या हनुमान काड़ खेल केजरिवाल ने चल दिया राजनीतिक दाप आकर क्यों केजरिवाल के पीछे पड़ी है एडी नमश्कार आप देख रही है नेक्स रहे न्यूस पॉलिटिकल बाइट मैं हूँ आपके साथ अकास्ति भी दिए दर्चकार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम कोश्यन मार्क कुस्तो है और इस खास प्रोग्राम पर ऐसे ही एक मामले की बात करेंगी जिसपे आभी भी कोश्यन मार्क लगा हुआ कि आखिरकार ऐसा होता हुआ कैसे नजर नहीं डारा पता दे की बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की महामहीम मायावती को लेकर वो मायावती जिनको लेकर चर्चाय तेज हो रही थी कि इंडिया गडबंधन पर सामिल हो जाएंगी वो मायावती जो दलित वोट साधने के लिए बड़ा काड मानी जो आ रही थी वो मायावती जो उत्तर प्रदेश के सियासत पर जज़बी पार्टी से उतरती तो ब्रहमास की तरह काम करती और पार्टी के जीत दिलाने के लिए अपना जो वर्चस हुए वो पूरी तरह से लगा देती लेकिन यहाँ पर मायावती के जो बयान बदले मायावती का जो यहाँ पर कहना हुआ उस सिक कहीं न कहीं इंडिया गडबंधन को बड़ी समस्या देखने को भी पता देगी इंड उतरप्रदेश की दलितों की महामहिम मायावती उनके खेमे में आ जाए इंडिया गडबंधन पर सामिल हो जाए जिससे उनका खेमा मजबूत हो जाए और मजबूती के साथ आगे बढ़े और ऐसे में हर वो अर्थक प्रास यहाँ पर विपक्षी पार्टी के नेता कर रहे तो यहाँ पर बीजेपी को कड़ी टकर देने के लिए उनके पास एक बड़ा ब्रमहास्त तरा जागा और वाकई में अभी भी मायावती वो बड़ा ब्रमहास्त लेकर कही ना कहीं उतरप्रदेश के सियासत पर बैठी और जिस भी पार्टी के साथ जाएंगी कहीं ना कहीं उस पार्टी की जीत का जो प्रतिसत है वो उपर होता हुआ नजरा सकता है पता दें कि हापर इस तमाम बातों को लेकर मायावती ने अपने रुखों को साफ कर दिया अपने जन्वा दिन के मौके पर मायावती ने आपर बड़ा एलान कर दिया और मायावती ने साफ कर दिय कि वो किसी भी दल के साथ जुड़ने नहीं वाली है, वो चाहे बीजेपी हो, चाहे वो कॉंग्रेस हो, चाहे वो इंडिया गडबंधन हो, चाहे वो एंडिये गडबंधन हो, वो किसी भी गडबंधन के साथ नहीं जुड़ेंगी, वो अकेले मैदान पर उतरने वाली है, और फर्क पढ़ता हुआ नजब नहीं है लेकिन इंडिया गडबंधन की नेताओं की यहां पर सुर बदलने लगे, इधर मायावती ने इस बात का इलान तो किया कि वो किसी गडबंधन के साथ नहीं जूड़ेंगी, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने अकलेश यादव का भी जिक है, वो दलितों की बेटी नहीं, दौलतों की बेटी है, तो ऐसे में उनका ये बयान आया, फिर यहां पर अखलीश यादव को बयान आया कि हम तो उनको प्रधान मंत्री बनाना चाहते थे और वो इस तरीकी के बाते कर रही है, तो कहीं ना कहीं सियासत व्यक्तिगत तोर प पर देखने को मिल रहा है कि नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारूप कर रहे हैं ना कि राजनीतिक तोर पर आप पार्टी के प्रोटोकॉल के हिसाब से किसी अन्य विपच्छी पार्टी पर हत्कंडे अपनाते हैं, बयान बाजिया करते हैं, लेकिन यहां पर व्यक्ति मायावती यह जान चुकी है कि अब इनकी यात्रा की पहिये कैसे तोड़ने और मायावती उसकाम पर लागातार लगी हूँ, पता दे दर्श को कि यहां पर मायावती अब राहुल गांदी को लेकर अपना रुक साफ करती हुए नजर आ रही हैं, और बोलती हुए नजर आ और राहुल गांदी और उनकी भारत जोड़ो यात्रा की हावा निकाल दे, राहुल गांदी भी गल्ती की है, उन्होंने कही न कहीं से बारे में भी मायावती बोलती हुए नजर आ रही हुए, बता दे कि यहां पर मायावती के जन्म दिन की बधाई थम नहीं रही थी यहा पर मायावती के तीखे प्रहारों से कॉंग्रेस पार्टी की पूरी तरह से हवा निकलते हुई नजर आएगी। पता दें कि मायावती का मुंगेरी लाल होना भी बड़ा मज़े की बात कही जा रही। दरसल लोकलाज भी और मुंगेरी को लेकर यहां पर सवाल उठे हैं और कहा कि लोकलाज के मामले पर मायावती से कुछ बोलने जैसा नहीं है। इसके साथ ही आपको बता दें कि असल में लोगों को यादास बहुत कमजोर है इस बारे में भी कहा गया। पैच पता दें कि मायावती के जन्मदिन के मौके पर बदाईया नहीं थम रहे थी लागातार लोग यहां पर बदाई पर बदाई दे रहे थे और मायावती को खुश करने पर लगे रहे थी। और देखा जा रहा था कि इंडिया गडबंधन पर जुड़ने से उनका सियासी फाइदा भी देखा जाता था लेकिन अब वो इंडिया गडबंधन से जुड़ने के लिए पूरी तरसे मना कर चुके और सियासी फाइदे के लिए वो किसी गडबंधन से नहीं जुड़ना खुद अकेले मैदान पर उतरना चाहती है और ये बताना चाहती है कि वो एक बहतर नेता है और आज भी अपनी पार्टी का गठन करने के लिए मायावती तत्पा है इसके साथ बता दें कि तमाम लोगों को सायद ये भूल चुके हैं कि देश के पिछड़े के पिछड़ों के नेता जैसे कभी करन सिंग हुआ करते थे मुलायम सिंग यादो होते थे उसी तरह अब पिछड़ों के नेता नरंद्र मोदी हो चुके है इस बारे में भी चर्चा पिछोड़ों के नाम पर अखलिश यादम की समाजवादी पार्टी सिर्फर यादों तक ही नहीं अपने मामले को सेमित कर चुकी है लेकिन बीजेपी यहाँ पर अपने से आगे बढ़ चुकी है तरश को बता दें कि यहाँ पर लगातार कयास यह लगाया जब नहीं कहा यह पर दलितों को मशिया कहा जाता था लेकिन बीजेपी अब सिर्फ सोड जातियों पर नहीं ठीकी बीजेपी अब पिछडे वर की जातियों पर भी आ गई और पिछडे वर की जातियों से यहाँ पर वोट बटोरने के लिए पूरी तरह से सक्चम हो चुकी और यहाँ पर अब दलितों समेटने के लिए पूरी तरह से बीजेपी पार्टी तयार बूम रही है दर्जकू लगातार मायावती को इंडिया गडबंधन में सामिल करने के लिए सारे प्रयासरत यहाँ पर कॉंग्रेस पार्टी के विवर्थ और कयाशों की माने यहाँ पर सूत्रों की म तो लगातार खबर ये आएं की मायावती कहीं न कहीं एंडिये खेमे में जा सकते हैं क्यों कि मायावती कहीं गहीं वी जेपी के खिलाफ कम कॉँछ आदा बोलती है कुछ वक्त पहले कॉउंगरेस साथ इनकी ताना तानी भी देखने को मिली थी पता दें कि विधान सभाद चुनाव से पहले माया वती और राहुल के बीच की तकरा देखने को बिली थी और कहा गया कि यही एक बड़ी वज़ा थी जिसके वज़े से माया वती उनके खेमे पर नहीं जाना चाहती और ऐसे में खलेश यादव जो उत्तरपदेश के सियासत पर लगातार ये दावे कर रहे थे कि किसी प्रकार वहाँ पर जीत दर्च कर लेए यादव वोट बैंक पर उनकी निगाहे ठीकी थी और ऐसे में माया वती के साथ वज़ुड कर दलित वोट को बटोर कर इंडिया खे मजबूत होने से पहले ही कहने के डगमगाता हुए नजर आ रहा है क्योंकि उनका खेमा एक तरफ तयार तो हो रहा है लेकि दूसरी तरफ उनके नेताओं के बयान और उनके नेताओं के प्रतकरियाओं से समझ में आता है कि एंडिये खेमा जो है वो इन सब चीजों से परे रहता है बलकि इंडिया कटबंधन का जो खेमा है वो इस पर अपने प्रतकरियाओं के चलते विवाद व nep पता दें कि यहां पर इंडिया कटबंधन की ही नेता हैं जो बीजे पी की तारिफ कहीना कहीं करते हैं कभी यहां पर त़रूरी तो देवड़ा और सिर्फ जेना मे याँकी पार्टी का नेतुरत कितना ज्यादा क्टा है। कि अब उसको उभरने के लिए कॉंग्रेस पार्टी को और ज़्यादा मेनत करनी पड़ेगी तो कि दलितों का भूट साधने के लिए कॉंग्रेस के पास अभी कोई ऐसा नेता नहीं दिखाए दे रहा जो दलितों का भूट उठा सके मायावती को एक बड़ा चहरा मान कर चल रही थी इंडिया गटबंधन और चाहती थी कि ये अगर हमारे खेमे में आ जाती तो हमारा पर्चम लहरा आ जाता हम जीत की प्रतिसत को बढ़ा ले लेकिन वो भी होता हुआ नजर नहीं है दर्द को देखना होगा कि जिस प्रकार से मायावती ने यहाँ पर इंडिया गटबंधन पर जाने से मना कर दिया है तो ऐसे में अब इंडिया गटबंधन के लोग क्या नए पैतरिया पनाती है क्या आप पिछडे वर को साधने के लिए कॉंगरेस पार्टी का कोई नया नेता खड़ा करती है या फिर अभी भी उमीदे बाकी है कि मायावती उनके खेमें पर जा सकती है पूरे मुद्धे पर आप अपनी क्या राया रखते हैं नीचे कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएगा फिलहाल के लिए इतना इस दुनिया की तमाम कबरों से जुड़ हैने के लिए अब देखते रहें एक स्रेंट निउस पॉलिटिकल वाइट